तो गाइज यह जो आप प्रोड़क्ट देख रहे हो यह मैंने मंगबाया आमेजॉन से सो यह मैं इसके अन्बोक्सिंग कर रहा हूँ जेरिक्वाराइज है विपतलों हो यह पर अगार से फिर्ट राइटे नियां हुआ जैसे कि आप देख सकते हो यह है वील लौक्ष बिसकली जो कार का जो कॉस्ट है उसको यह लॉक कर दिता है जिसरी कि जो कार है वह आगे move on नहीं हो पाती है, so guys आप देख सकते हो, यह कैसा है lock? यह जो lock है, आप देख सकते हो, यह ऐसे wheel के अंदर सीधा जाएके clamp हो जाता है, और उसके बाद आपका टारा वह move on नहीं हो पाता, तो guys जैसे कि आप देख सकते हो, यह मैंने Amazon से मंगवाया है, और जो इसकी quality है, वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, आप देख सकते हो, यह आपको दो इसके अंदर key मिलती है, so key का आप देख सकते हो, hole किस तरीके का है, तो इस key का थोड़ा से यह फायदा है कि कोई और key बना कर, जैसे key maker key बना देते हैं, वो बना कर कोई भी इसके अंदर नहीं लगा सकता है, so basically इसी वाली key से खुलने वाला है, so अभी मैं इसको निकाल कर आपको दिखाता हूँ कि यह किस तरीके से काम करता है, so guys जैसे कि कि बात करो तो काफी हेवी है, अप्रॉक्स 2kg के अराउंड यह अराम से होगा, काफी अच्छी इसकी build quality है, आप देख सकते हो, ओट में का है यह, और अभी मैं इसको आपको अपनी कार के अदर fix करके दिखाने वाला हूँ कि कैसे fix up होता है, और क्या इसका आगे result रहता है, तो गाइस, अभी मैं इसके अंदर key लगा रहा हूँ, जैसे कि आप देख सकते हो, तो यहां से key लगाते है, easily open हो जाता है, key लगाते है, इसको आपने हलका से गुमाना है, और यह फिर निकल जाता है, वापस आप इसको निकाल सकते हो, फिर अगेन आप इसको keyless lock कर सकते हो So guys, जैसे कि आप देख सकते हो, मैं इसको कर रहा हूँ, अभी fix up और यहां पर लगाँगा, अब मैं key, और आप देख सकते हो, मैं key लगा रहा हूँ, और आपको सिर्फ एक बार key लगानी है, उसके बाद जो इसका lock है, वो खुल जाएगा, और उसके बाद आपने इन दोनो parts को अलग करके wheel में फसा देना है, आप देख सकते हो, फसाने के बाद सिर्फ आपने without key इसको उपर से दबा के lock कर देना है, जैसे कि मैंने किया है, अब आप देख सकते हो कि जो tire है, वो ना आगे move on कर सकता है, ना ही पीछे move on कर सकता है, क्योंकि यह काफी heavy metal का बना हुआ ह अब मैं इसको आपको open करके दिखाऊंगा, उपन करने के लिए सिर्फ आपने एक बार इसके लगानी है, उसके बाद आप इसका lock open हो जाता है, और आप अगेन इसको आप easily remove कर सकते हो, आप इसको alloy में भी लगा सकते हो, अलोई wheels में भी आप इसको easily लगा सकते हो, बेस पार approximately यह आपको मिल जाएगा, 1100 के अंदर आपको यह मिल जाता है, so guys मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए bye-bye